अभी फूलगोभी का मौसम है तो आज हम इससे ही रेसिपी बनाएँगे। पहले फूलगोभी को मैंने ग्रेट कर लिया है, उसके बाद लिया है एक कप मैदा, दो कप आटा। उसके साथ मिलाना है नमक, ऑयल अच्छे से मिक्स करना है। आप डालेंगे थ्री टेबलस्पून दही। अब इसमें पानी ऐड करके हमें एक सॉफ्ट डो लगा लेना है। अब एक कढ़ाई में डालेंगे ऑयल, इसके अंदर डालेंगे कच्चा जीरा, हरी मिर्च, हींग, अदरक और जीरा पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। इसके अंदर ऐड करना है ग्रेट किया हुआ फूलगोभी, अच्छे से मिक्स करना है और इसके अंदर मिलाना है चाट मसाला, गरम मसाला और फ्रेश धनिया पत्ती। ये रेसिपी में मैंने प्याज और लहसुन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। अब इसे बेल लेना है और इसके अंदर रखना है स्टफिंग और ऐसे बंद करके मैदा स्प्रिंकल करके बेल लेना है। आप चाहे तो आटा से भी बेल सकते हो। अब इसे तावा में डाल देंगे, उसके बाद घी डाल के अलट पलट के सेक लेना है। तो हमारा मस्त फूलगोभी के पराठे हैं बिल्कुल रेडी। एंजॉय।